सविनय जय महाराष्ट्र। दोस्तों, संसदीय निर्वाचन बहुत जोर शोर में है और हर तरीके से हर पार्टी, हर कैंडिडेट अपने अपने तरीके से ये चुनाव में पूरी ताकत के साथ अपना जोर आजमा रहा है। ऐसे वक्त महाराष्ट्र में एक नया करवट लिया है इलेक्शन ने और पूरी राजनीति ने कि जिस शिवसेना को कभी मुस्लिम तबके में ज़्यादा जाना पहचाना नहीं जाता था, मगर इस बार बहुत बड़ी ताकत में दलित, अल्पसंख्यक और मुस्लिम समाज में उद्धव बाला साहब ठाकरे का नाम और उनके शिवसेना का नाम गूंज रहा है और बहुत सारे कार्यकर्ता मशाल हाथ में लेके इस बार चुनाव में अपनी ताकत आजमा रहे हैं। तो मेरे साथ है शिवसेना के बहुत पुराने नेता हमारे दोस्त जावेद खान, जो उद्धव साहब के साथ गए 20 साल से काम कर रहे। जावेद साहब, ये इलेक्शन में शिवसेना के साथ में मुस्लिम तबका बहुत बड़ी जोर पैमाने पे जुड़ा है। आप तो पहले से शिवसेना के साथ काम कर रहे हैं, तो वो गए इलेक्शन जो इसके पहले हुए उसमें और इस इलेक्शन में क्या फर्क दिख रहा है आपको?
सर कैसा है ना, आ, जैसे हालात बदल-, बदलते हैं वैसे हर पार्टी के विचार बदलते हैं। आ, पहले भी बाला साहब ठाकरे की जो शिवसेना थी, जो ओरिजिनल शिवसेना है, हमारी जो शिवसेना है जो बाला साहब ठाकरे चलाते थे और अब उद्धव ठाकरे च-, चलाते हैं, तो तब भी बाला साहब ठाकरे, अ, कुछ, अ, मुसलमानों के खिलाफ या ऐसा कुछ, अ, उन्होंने भले ही उनकी थोड़ी सी राजनीतिक थोड़ा सा, अ, मतभेद हो, हो गए रहेंगे मुस्लिम समाज के साथ, लेकिन मेरे को अच्छे से याद है कि एक ज़माना था जब बाला साहब ठाकरे ने मुस्लिम लीग के साथ युति किए थे।
वाह, सच बात
वो बाला साहब ठाकरे की शिवसेना आज उद्धव साहब चलाते हुए मुस्लिम लोगों को नज़दीक करना, और मुस्लिम लोग, अ, उद्धव साहब के पास करीब कब आए? कोविड में।
है जी, बराबर।
कोविड में जो उद्धव साहब ने काम किया, शायद ही देश में कोई मुख्यमंत्री ने वैसा काम किया।
ये तो डब्ल्यू एच ओ भी मानता है।
हाँ, उसके बाद महाराष्ट्र का एक नेता आया जिसने अजान का टॉपिक लिया। अजान जिसको उसको अपने अपने धार्मिक भावना, मुस्लिम समाज ने कभी भी हिंदू समाज के कोई भी मंदिर के लिए, कोई भी आरती के लिए कभी विरोध किया, आप मेरे को एक भी स्टेटमेंट बताओ। मुस्लिम समाज एक शांतिप्रिय समाज है जो हिंसा नहीं चाहता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जो कुरान शरीफ कहता है कि हिंसा, मनुष्य हिंसा, ये इस्लाम में जायज़ नहीं है।
लेकिन कुछ लोग जो हिंदू मुस्लिम द्वेष पैदा कर रहे थे वो टाइम पे, जैसे तबलीग जमात का इशू हो गया, तबलीग जमात के वजह से इंडिया में कोरोना आया, ये जब वायरल करने की किसी ने कोशिश की, उसको काउंटर उद्धव साहब ने किया। और वो रीज़न, और कोई भी जाति धर्म भेद कुछ नहीं रखते हुए उद्धव साहब ने जो कोविड में सब जात धर्म को मदद की और मुसलमान समाज उद्धव साहब के करीब आने का रीज़न वो है।
इसी से जुड़ा हुआ दूसरा सवाल मैं पूछना चाहता हूँ कि ये बात है कि आप तो कल भी उद्धव साहब के साथ थे, कोरोना के पहले भी थे और अभी भी है, और उद्धव साहब भी वही है, शिवसेना भी वही है, यहाँ तक कि साबिर भाई शिवसेना के पहले कामगार नेता, वहां से आप शिवसेना के साथ है, तो अभी तो माहौल में चेंज हुआ है, मगर पहले जब आप शिवसेना के साथ काम करते थे और अभी जब काम करते, इसमें आपको क्या फर्क नजर आता है?
सर, शिवसेना तो शिवसेना है, चाहे बाला साहब ठाकरे की शिवसेना हो या उद्धव साहब की शिवसेना हो, शिवसेना तो शिवसेना और शिवसेना तो शिवसेना ही रहेगी। शिवसेना के जो मूलभूत विचार है, जो पहले के विचार है, आज के विचार है, आज जब कोई एक जातिवादी पार्टी प्रोजेक्ट करती है कि आ, ये समाज ऐसा है, वो समाज ऐसा है, लेकिन हमको उद्धव साहब के साथ काम करते हुए कभी भी जातिवाद करते उद्धव साहब या किसी जाति का द्वेष करते, ऐसा नज़र नहीं आया। बाला साहब ठाकरे भी नहीं करते थे। बाला साहब ठाकरे की जो विचार थे, बाला साहब ठाकरे के विचार थे कि जो मुसलमान हिंदुस्तान में रह के कोई गैर गैर देश का अगर झंडा लहराता है, उनका गुणगान करता है, तो बाला साहब ठाकरे वो कहते थे कि तुम जो जिस देश में रहते हैं, और कुरान शरीफ भी बोलता है कि आप जिस देश में रहते हैं उसके साथ वफादार रहो, तो बाला साहब ठाकरे भी वही कहते थे कि आप मुस्लिम भाई हो। आप देखो एक क्लिप वायरल होता है बार बार की मी कुठल्याही जाती धर्माविरुद्ध नाही, परंतु देश विरुद्ध मात्र नक्कीच। बाला साहब ठाकरे के वो विचार थे और अभी उद्धव साहब उद्धव साहब ने उसको थोड़ा सा इम्प्लीमेंट किया है।
अ, दोस्तों, जब चुनाव होता है तो अलग-अलग तरीके के एलिगेशन होता है, और जब जो प्रमुख नेता है या प्रमुख पार्टी है उसको अपनी सीट जब धोखे में दिखती तो फिर वो खुद भी कुछ आरोप करता है और कुछ दूसरे के जरिए करता है। ऐसे ही पुणे के राजनीति में गए दो तीन दिन से मैं देख रहा हूँ कि एक वक्फ बोर्ड का अचानक एक टॉपिक, आमदार धंगेकर जो अभी कांग्रेस के और महाविकास आघाड़ी के कैंडिडेट है, उनके खिलाफ ये लक्ष्मी रोड पे वक्फ बोर्ड का कोई प्रेस मैंने सुना और एमआईएम के जो उम्मीदवार यानी सुन के उनका प्रेस सुना, तो ये मसला है क्या एक्चुअली?
देखो सर, जब आदमी डूबता है ना, तब वो सोचता है कि मैं जो तैर रहा है आदमी उसका हाथ खींचो और उसको भी डुबाओ, और उस डूबते हुए आदमी को कौन डुबा रहा है ये पूरे देश को पता है। एमआईएम पार्टी को हमारा विरोध नहीं है, लेकिन अगर एमआईएम पार्टी का उम्मीदवार पुणे में हार रहा है और कांग्रेस पार्टी का उम्मीदवार जीत रहा है, तो एक तीसरा जो पक्ष है, जो प्रमुख पक्ष है, जो धंगेकर साहब के खिलाफ जो डायरेक्ट मैं आपको बोलता हूँ, जो BJP है, वो ये चाल चल रही है, वो पूरी रसद हमारे दोस्त अनीस भाई को पुरा रही है क्या कि आप ऐसे कुछ तो भी एलिगेशन करो जिसके वजह से मुस्लिम समाज में थोड़ी सी अफरा तफर फैल जाए या आ, मुस्लिम समाज के कुछ वोट डिवाइड हो जाए, वो सुंडके साहब को गिरे। उसमें कुछ तथ्य नहीं है। आज मैंने भी सुना उनकी कुछ तो प्रेस वगैरह हुई, आ, उसमें उन्होंने कुछ एलिगेशन बताए कि वक्फ बोर्ड की ज़मीन धंगेकर साहब ने आमदार होने के बावजूद उन, उसके पत्नी उनके पत्नी के नाम पे की। ऐसा नहीं होता है ना सर। फिर
मैं ये बात पूछना चाहता हूँ कि अभी धंगेकर साहब तो आमदार होके बहुत जमाना नहीं हो गए, जुम्मा जुम्मा आठ दिन हो गए।
हम्म।
दूसरी चीज़ें स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर ये सब वक्फ का मसला रहता है।
हम्म। हम्म।
तो अगर स्टेट गवर्नमेंट BJP का है, सेंट्रल गवर्नमेंट BJP का है, तो एक कांग्रेस का आमदार होके आदमी वक्फ की बोर्ड में हेराफेरी कर सकता है?
हम्म। हम्म। सर आपने जो यूज़ किए ना अभी एक जुमला, जुम्मा जुम्मा आठ दिन हो गए, ये मसला भी जुम्मा जुम्मा आठ दिन पे ही निकला।
अच्छा,
अभी आपको भी पता है कि पिछले तेरह साल से हम लोग रोशन मस्जिद का केस लड़ रहे हैं, बहुत सारा उसके ऊपर वाद विवाद रोशन मस्जिद कब्रिस्तान के ताल्लुक से बहुत हुआ। तब अनीस सुंडके कहाँ थे?
बराबर, वो तो उनका लोकल कॉन्स्टिट्यूएंसी है।
हाँ, क्या उन्नीस सौ दो हज़ार में शायद अनीस सुंडके साहब स्टैंडिंग कमेटी चेयरमैन थे। उस, उनके टाइम पे उन्होंने कौन से कब्रिस्तान सैंक्शन किए? स्टैंडिंग कमेटी चेयरमैन थे ना।
बराबर।
क्या एक मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो महानगर पालिका ने जो सैंक्शन किया है, वो भी मेरे को नहीं लगता कि अनीस सुंडके साहब ने किया है। वो बोलते हैं कि मैंने किया है। सर पिछले 10-12 साल में मुस्लिम समाज के तीन मोर्चे निकले आरक्षण के लिए, तब अनीस सुंडके साहब नहीं आए। हाजी मक्केशाह मस्जिद का आंदोलन हुआ, अनीस सुंडके साहब नहीं आए। हर एक समाज का डेलीगेशन सीपी को जाके मिलता था, किधर भी वाद होता था। मोहसिन की हत्या हुई कहाँ पर? हड़पसर में, तब अनीस सुंडके साहब कहाँ थे? अनीस सुंडके साहब की वाइफ पिछले पाँच साल से कॉर्पोरेटर है। एक विधायक काम बताओ अनीस सुंडके साहब का, राष्ट्रवादी से,
कौन से पार्टी से? और सुनके साहब कहाँ, कौन से पार्टी में थे?
राष्ट्रवादी में थे।
तो ये एमआई में कब आए?
ये परसों आए, पंद्रह दिन पहले।
परसों आए। फिर ये तो ये फिर एमआईएम के कैंडिडेट है क्या किसी और पार्टी के A B C D E F G candidate है?
क्या अभी देखो वो वाया वाया आए, वो उनकी वो फितरत है शायद वाया वाया आने की।
अच्छा। अच्छा।
पहले अनिल सुंडके साहब अपक्ष चुन के आए नानापेठ से 97 में।
बराबर। और वो कांग्रेस के साथ थे शायद।
हाँ, तब वो उनको लगा कि हाँ अभी सत्ता की मलाई इधर खाने मिलने वाली है, तो कलमाड़ी साहब के साथ गए। दीपक पायगुड़े साहब ने के साथ मिलके उन्होंने शिवसेना के साथ मिलके स्टैंडिंग कमेटी चेयरमैन ली।
अच्छा।
क्या स्टैंडिंग कमेटी चेयरमैन लेने के बाद हमको लगा था कि अनिस भाई कुछ तो भी अच्छा काम करेंगे समाज के लिए, कुछ नहीं किए। अनिस सुंडके साहब कहाँ थे पूरा साल भर? बम्बई में थे। बम्बई में वो क्या कर रहे थे सबको पता है कि बम्बई उनकी स्टैंडिंग कमेटी चेयरमैन की जो रातें थी वो बम्बई में क्यों बीतती थी, सब सबको पता है सर। क्या और बाद में जब राष्ट्रवादी का कोई कॉरपोरेटर अचानक से पंद्रह दिन के बाद एमआईएम में जाता है तो फिर वो पूरा प्री प्लान है सर।
जी बराबर।
क्या और इसमें सबसे बड़ा मैटर है मनी मैटर।
अभी ये पूना का जहाँ तक हम राजनीति देखते हैं तो यहाँ पे ये दो पार्टियां जो है जो तीसरे और चौथे नंबर के लिए लड़ाई कर रही है, ये वंचित बहुजन आघाड़ी है या एमआईएम है, ये तो कभी मेन पिक्चर में थी नहीं, तो अचानक उभर के आए, इनके खिलाफ इनके साथ में लोग भी खड़े हो रहे हैं, इनको आर्थिक स्रोत का भी सपोर्ट मिलता दिख रहा है। जो लोग कभी पूना के राजनीति में मेन स्ट्रीम में नहीं थे, अचानक इनकी ताकत बढ़ने का रहस्य क्या है, किधर से आए?
पैसे क्या आपको मालूम है ना सर, आज महाराष्ट्र की नहीं पूरे देश के राजनीति में खाली BJP मनी और मसल पावर का इस्तेमाल कर रही है।
अभी मुझे एक, एक लाइन में उत्तर दीजिए कि ये जो एलिगेशन है वक्फ बोर्ड की जमीन धंगेकर साहब ने हथिया लिया या उस पर कब्जा किया, ये सच है या झूठ है, और झूठ है तो कैसे?
सर कोई भी वक्फ बोर्ड की ज़मीन जो रहती है उसका अगर आप प्रॉपर्टी कार्ड देखेंगे तो जहाँ तक मेरे नॉलेज में उसकी वक्फ बोर्ड के ज़मीन की या तो जब आप वक्फ करते तो उसके ऊपर इनाम वर्ग तीन या औरंगाबाद वक्फ बोर्ड में वो रजिस्टर होती है। क्या अगर आपकी वक्फ बोर्ड की ज़मीन है और आपने एक छोटे से पेपर पे लिख के दे दिए कि मैं इसको वक्फ करना चाहता हूँ, करना चाहता हूँ और करता हूँ, इसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है।
बराबर।
क्या अगर मैंने वक्फ की तो उसको वक्फ नंबर गिरता है कि फलाना फलाना सिटी सर्वे नंबर की एक्स वाई जेड जो ज़मीन है वो वक्फ में रजिस्टर होती है। रजिस्टर होने के बाद वक्फ बोर्ड उसका ताबा लेता है और उसका देख रेख का के लिए वक्फ बोर्ड आदमी तय करता है। ये सर कुछ नहीं है, ये एक फालतू सा जुमला है जो BJP की जो बी टीम है एमआईएम और उसके जो अभी उम्मीदवार है अनिस सुनके साहब, ये खाली BJP के पास से पैसे कैसे आटने के और खुद का घर कैसा भरने का, उसके लिए चल रही हुई ये पूरी साजिश है। इसके अंदर धंगेकर साहब का कोई रोल नहीं है। अच्छा तुमको केस करने की है ना तो तुम तुम पूरी केस करो। आज उन्होंने जो स्टे ऑर्डर लेके आए वक्फ बोर्ड से, वक्फ बोर्ड एक संस्था है, स्टे ऑर्डर कौन देता है सर?
कोर्ट,
कोर्ट देता है। अच्छा, वक्फ ट्रिब्यूनल कोर्ट है औरंगाबाद में, और औरंगाबाद का खासदार कौन है?
बराबर, इम्तियाज जलील,
क्या कौन चलाता है वक्फ बोर्ड?
एम I am और इम्तियाज जलील साहब उसमें है,
क्या उधर का वक्फ बोर्ड का जो सीईओ बैठा है वो किसके इशारे पे नाचता है?
लोकल ताकत
क्या सत्ता किसकी है?
लोकल इनके पास ही है,
तो सर ये सब प्री प्लान है, ये धंगेकर साहब को हराने के लिए। धंगेकर साहब तो हारने वाले नहीं है, और बदनाम बदनाम करने की एक साजिश है।
बदनाम करने
और रही बात मुस्लिम समाज की, तो ये मुस्लिम समाज अभी वो समझ नहीं रहा सर
के,
कि जो बहकावे में आएगा, कुछ गलत कुछ नहीं होने वाला सर।
बहकावे में आ जाए। तो जावेद भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया। टेक्निकल बात यही है कि ये जो वक्फ बोर्ड का एलिगेशन है, ये पुणे के राजनीति में कहीं भी नहीं जो पार्टी है एम I am, वो आज एलिगेशन लगा रही है धंगेकर जी के खिलाफ। और अगर इसमें थोड़ी भी सच्चाई होती तो ये का, ये मौका अनिस सुनके या एम I am को कभी भी नहीं मिलता था। पूरे दुनिया को पता है कि ईडी, सीबीआई, सीआईडी जो कुछ तपास यंत्रणा है वो सब सेंटर के पास है। और इस बात में रित्ती भर भी सच्चाई होती तो पहला तो पुलिस केस होता था, सीबीआई ईडी हरकत में आ जाती थी और BJP पहले इस पे कानूनी कार्रवाई करके या कैंडिडेट है उसको अंदर करती थी।
यस सर,
अभी टेक्निकली लीगल ग्राउंड पे ये करना पॉसिबल नहीं, इसलिए जनता में जाके बहकावे में लाना और लोगों को बरगलाने का काम चल रहा है।
यही उसका प्लानिंग है।
मगर जावेद साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप
नहीं sir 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 sir, हाँ। धन्यवाद, आप बाद में बोलो, आपको प्लीज़ मैं रोकता हूँ, माफ़ी मांगता हूँ। मेरा पूना शहर के मुस्लिम समाज को रिक्वेस्ट है, ये जो एजेंट लोग घूम रहे हैं, ये एजेंट लोग के नात को लग के तुम तुम्हारा वोट वेस्ट मत कराओ। धंगेकर साहब जीत के आने वाले हैं, लाखों वोट वोटों से जीतने वाले हैं, उसमें एक वोट आपका भी होगा भाई लोग। ये जो एमआईएम है, ये बेशक हमको एमआईएम से कोई गिला शिकवा नहीं है, उस पार्टी से, हाँ हाँ वोट कटवा, क्या ये वोट कटवा पार्टी है, हमको उस पार्टी से कोई भी ताल्लुक नहीं है।
वो यूपी बिहार में एक फेज है वोट कटुआ। <laughs>
वो पार्टी अच्छी होगी, उनके जो भी एजेंडा रहेगा वो मे भी अच्छे हो सकते, लेकिन चुन के आने वाले रहेंगे तो ज़रूर हम उनको सपोर्ट करते थे, लेकिन ये चुन के आने वाली पार्टी नहीं है।
चुन के आने वाले रहेंगे तो जरूर उनके पीछे खड़ा रह भी नहीं चाहिए।
आप आप खास करके मैं नौजवान तबके को गुजारिश करूंगा कि आप इनके बहकावे में आओ मत। ये जो 200-500 रुपये दे के 200-400 लोगों की भीड़ जमा रहे और गुमराह कर रहे कौम को, ये गुमराही में, में आओ मत, इनको वोट तुम दो मत। चुन के आने वाले धंगेकर साहब है क्या, अपना वोट वेस्ट मत करो। धंगेकर साहब का बैलेट के ऊपर एक नंबर का बटन है, हाथ का पंजा उनका चिन्ह है, उनको ज़्यादा से ज़्यादा तादाद के वोटों से जिताओ, यही मैं आपसे गुजारिश करूँगा।
बहुत बहुत धन्यवाद। और दूसरी गुजारिश ये भी है कि इलेक्शन आते जाते रहते, पार्टियां आती जाती रहती है, मगर वक्फ की बोर्ड की ज़मीन है या फिर धर्म का मसला है, ये बहुत पाक चीज़ें हैं और ये छोटी छोटी ओछी राजनीति के लिए उनको बीच में लाओ मत और अपने खुद के फायदे के लिए समाज को या धर्म को बदनाम करो मत।
बदनाम मत करो, आगे रहो
देश को आगे रखो और धर्म का साथ सच्चाई के साथ होता है, सच्चाई का साथ दो।
सच्चाई के साथ।
जय हिंद, जय महाराष्ट्र।